हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बटर स्कॉच की रेसिपी। ये बनाना बहुत ही आसान है। गर्मियों का मौसम हो और हम icecream ना खाएँ और icecream बच्चे पसंद ना करें, ये तो हो ही नहीं सकता। हम जो मार्केट से बटर स्कॉच आइसक्रीम की ब्रिक लाते हैं, इतनी महँगी, आप उसे आसानी से घर में बना सकते हैं। तो चलिए इसे देखते हैं। ये लिया है मैंने अखरोट, बादाम और काजू। सबसे पहले इसे एक कढ़ाई हल्का गरम करेंगे और इसके बाद हल्का सा बटर डाल देंगे। मैं शुगर डाल रही हूँ, चीनी पाँच चम्मच मैंने डाला है चीनी। ये करीब 80 से 100 ग्राम के आसपास है और इसे हल्का रोस्ट करेंगे। हमें तब तक चीनी को रोस्ट करना है कि जब तक कि ये खुद पिघल ना जाए। तो ये देखिए चीनी पिघल चुका है। एक प्लेट को ग्रीस कर लेंगे हम ऑयल से और इसके बाद ये जो है ये काफ़ी जल्दी चिपक जाता है। तो इसको इस तरीके से निकाल के रखेंगे। ये काफ़ी स्टिकी हो जाता है पिघलने के बाद, तो हमें इसका ध्यान रखना होगा। अब उसी सेम कढ़ाई में मैंने हाफ लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। इसे हल्का चलाएंगे और दूध को गाढ़ा करेंगे। पहले दूध को बॉईल करेंगे। ये दूध बॉईल हो चुका है। अब इसके बाद फ्लेम को लो कर देंगे ताकि दूध गाढ़ा हो सके। इसमें एक चम्मच हल्का मैं चीनी और डाल देती हूँ। और ये देखिए ये बिल्कुल जम गया है ये। अब इसे हम ग्राइंड करेंगे। मैं इसको तोड़ के डाल रही हूँ मिक्सी ग्राइंडर में। तो ये देखिए ये इस तरीके से कर लेंगे। अब ये देखिए दूध गाढ़ा भी हो चुका है। ये देखिए अब इसके बाद हम बिस्किट डालेंगे इसमें। मैं पंद्रह बिस्किट डाल रही हूँ। मैरीगोल्ड, बिस्क फार्म, ये वाली जो बिस्किट आती है वही वाली बिस्किट है। ये icecream को आप बनाएंगे बिस्किट से, ये कोई भी नहीं आपको समझ पाएगा कि आपने ये बिस्किट से बनाई है icecream. मैं तीन चम्मच इसमें बटर स्क्रॉच पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहे तो बटर स्क्रॉच की जो एसेंस मिलती है मार्केट में, आप वो भी डाल सकते हैं, पाँच से दस बूंद, लेकिन मैं पाउडर डाल रही हूँ।
तो ये देखिए, और पाँच से छः बूंद मैं डाल रही हूँ Vanilla essence. बटर स्क्रॉच वाली जो पाउडर होती है वो हल्का लाइट क्रीम कलर का होता है, तो इसमें आपको एडिशनल कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए, ये सारा एब्जॉर्ब कर चुका है बिस्किट, ये दूध। अब गैस को ऑफ़ कर देंगे। तो ये देखिए, मैंने इसको गैस को ऑफ़ कर दिया है और इसे हल्का ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब हल्का ठंडा हो जाए तो मिक्सी ग्राइंडर में लेके इसे इसे हम ग्राइंड करेंगे। और घर की ये जो मलाई होती है दूध की, वो डाल देंगे। इससे बहुत क्रीमी टेक्सचर आता है। और ये हल्का मैं दूध डाल रही हूँ ताकि ग्राइंड होने में इजी रहे, इजीली ग्राइंड हो जाए। और एक चम्मच बटर डाल रही हूँ। आप जो नॉर्मल बटर होती है, सॉल्टेड या अनसॉल्टेड कोई भी यूज़ कर सकते हैं। इसे ग्राइंड करेंगे। ये देखिए, ग्राइंड करने के बाद काफ़ी स्मूथ सा आपको टेक्सचर मिलेगा और कंसिस्टेंसी इसकी अभी बहुत गाढ़ी है। तो बस इसको हम एज it is ऐसे ही रहने देंगे और एक बर्तन में इसे ट्रांसफ़र करेंगे। तो मैं बर्तन में एक ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और हल्का सा मैंने दूध मिक्सी में डाल के धो के उसे और निकाल लिया था, इसलिए आपको ये थोड़ा ज़्यादा अभी लग रहा होगा लिक्विडिटी। अब इसे एक प्लेट से ढक देंगे ताकि आइस पार्टिकल्स इसमें ना जाए और फ्रीजर में दो घंटे के लिए रख देंगे। दो घंटे के बाद आप देखेंगे कि ये जम सा गया है बिल्कुल, ये बिल्कुल जमा हुआ है। अब इसके बाद इसे ग्राइंड करेंगे। तो मिक्सी ग्राइंडर में मैं icecream को डाल देती हूँ। इससे बहुत ही ना क्रीमी टेक्सचर आता है और आपको कोई भी ये icecream खाएगा तो आपको कह नहीं सकता कि घर में बनाया हुआ icecream है या आपने ये बिस्किट से बनाई है। ये बिल्कुल मार्केट वाला जो होता है बटर स्क्रॉच आइसक्रीम, वैसे ही आपको ये टेक्सचर और खाने में टेस्ट लगेगा। ये काफ़ी थिक है अभी। और इसमें हल्का सा दूध डाल के, ये जो बर्तन में देखिए हल्का लगा हुआ है, इसमें मैं हल्का सा दूध डालकर, ताकि ये वेस्ट ना हो, इसमें डाल देंगे मिक्सी ग्राइंडर में और इससे स्मूथली आपका ग्राइंड भी होगा। हमें ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, बस पाँच मिनट के लिए हमें। तो ये देखिए, ये ग्राइंड हो चुका है, काफ़ी स्मूथ है। अब आप ये देखिए, ये बिल्कुल स्मूथ है, क्रीमी है, क्रीमी रिच है। तो आप कोई भी डब्बा ले लीजिए जिसमें आपको icecream को जमाना है। तो मैंने ये डब्बा ले लिया है, उसमें सारा जो icecream का बैटर है मैं उसमें डाल देती हूँ। और हल्का सा दूध मैंने डाल के मिक्सी में ये ले लिया है ताकि ये जो लगा हुआ है वो वेस्ट ना हो। और ये देखिए, ये जो ग्राइंड किया था काजू, आलमंड और अखरोट, उसको ये इसमें डाल देंगे icecream में। और इसे ऐसे मिला देंगे और ढक देंगे। ढकना ज़रूरी है क्योंकि आइस पार्टिकल्स नहीं जाने चाहिए। तो रात भर के लिए इसको फ्रिज में रख दीजिए। और ये नेक्स्ट डे आप देखेंगे ये icecream बिल्कुल जम सा गया है। तो ये देखिए, ये icecream बिल्कुल बटरस्कॉच बन के तैयार है। आप इसे किसी भी गेस्ट को या घर में बच्चों को आप बना के दीजिए या आप बनाइए, आपको कोई नहीं समझ पाएगा कि biscuit से बना है। तो ये मेरी रेसिपी कैसी लगी?